हिन्दुत्व कोई इजम नहीं है। हिन्दुत्व का सीधा अंग्रेजी भाषांतर Hinduness होता है। इजम, अब उसका मूल अर्थ क्या है वगैरह पता नहीं, विद्वानों का विषय है, लेकिन उसका जो रूढ़ अर्थ है वो एक बंद बात रहती है, एक कल्पना रहती है। उस कल्पना को आपको साथ में रखना है, उसके साथ होना है, तो उस कल्पना के साथ आपको एडजस्ट होना पड़ता है। हिन्दुत्व ऐसा नहीं है। हिन्दुत्व को साथ रखने वाले, हिन्दुत्व को मानने वाले हर व्यक्ति ने अपने अपने ढंग से, अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार उसका विकास किया है और आज भी उनके द्वारा किया जा रहा है। डॉक्टर राधाकृष्ण इसके बारे में कहते हैं बहुत अच्छे शब्दों में, कैसा है Hindutva? There has been no such thing as a uniform, stationary, unalterable Hinduism. अब उनके जमाने में Hinduism शब्द का ही प्रयोग होता था, लेकिन वास्तव में उनको कहना Hinduness है, क्योंकि इजम कोई है नहीं, यूनिफॉर्म, स्टेशनरी, अनअल्टरेबल कुछ नहीं है, और इजम की ये सब प्रॉपर्टीज रूढ़ार्थ में है, whether in point of belief or practice. Hinduism is a movement, not a position, a process, not a result, a growing tradition, not a fixed revelation. Its past history encourages us to believe that it will be found equal to any emergency that the future may throw up, whether in the field of thought or of history. अब ये वाक्य लिखने के पहले उन्होंने जो सारा पैराग्राफ लिखा है उसमें उन्होंने हिन्दुत्व के इस नित्य परिवर्तनशील स्वरूप का एक आरेखन किया है प्राचीन समय से, वेद पूर्व काल से लेकर तो, और उसमें उन्होंने सबको लिया है।